शरारती भालू और अकल्मन्द हाथी। शेर खान के जंगल में सभी जानवर कालू भालू की शरारतों से परेशान हो चुके थे। जब उनके सब्र का बांध टूट गया तो उन्होंने उसको शेर खान के सामने पेश किया।
शेर खान, हम कालू भालू की रोज रोज की हरकतों से परेशान हो चुके हैं।
इसने हमारी नाक में दम कर रखा है शेर खान।
शेर खान, इसकी वजह से कई बार मेरा घोंसला टूटा और मेरे बहुत से अंडे इसकी वजह से फूटे भी हैं।
तुम लोग मुझ पे बेवजह का इल्जाम लगा रहे हो। मैं तो सिर्फ थोड़ा बहुत हंसी मजाक करता हूँ। मजाक करना कोई क्राइम तो नहीं है।
कालू भालू, तुम जंगल में रह रहे हो, शहर में नहीं। अगर तुम्हारी हंसी मजाक से जानवरों को तकलीफ हो रही है तो तुमको सजा मिलेगी।
सभी शेर खान को ध्यान से देखने लगे।
मैं तुमको इस जंगल से चले जाने का हुक्म देता हूँ। आज शाम होने तक जंगल की सरहद से पार निकल जाना। इसी में तुम्हारी और सबकी भलाई है।
उसकी बात सुनकर कालू भालू को बहुत बुरा लगा, लेकिन वो शेर खान का हुक्म टाल नहीं सकता था, इसलिए वो शाम होने से पहले ही जंगल से निकल गया। फिर वो उस हिस्से में गया जहां इंसानों का आना जाना था। जानवर वहां बहुत कम जाते थे।
उस शेर खान और उस जंगल के जानवरों से तो मैं बदला लेकर ही रहूंगा। मुझे इस तरह बेइज्जत करके जंगल से भगाकर उन्होंने अच्छा नहीं किया।
वो बड़बड़ाता हुआ चला जा रहा था। उसको एक पतीला नजर आया जो हरे रंग से आधा भरा हुआ था। इंसान इस जगह पेड़ों के पत्तों से रंग बनाने का काम किया करते थे।
ये क्या है? लगता है ये इंसानों के इस्तेमाल करने की कोई चीज होगी।
कहकर उसने पतीले के अंदर हाथ डाला, लेकिन वो रंग को नहीं छू सका।
लगता है और अंदर हाथ डालना पड़ेगा। ये तो काफी अंदर है।
कहकर वो झुका और पतीले के अंदर हाथ डालकर रंग को छूने की कोशिश करने लगा, लेकिन ऐसा करने से वो पूरा का पूरा उस पतीले के अंदर गिर गया।
अरे अरे ये क्या हुआ? ये तो पूरा रंग मेरे ऊपर रंग गया।
कौन है?
उसके कानों में एक इंसान की आवाज आई तो वो जल्दी से उठा और वहां से बहुत तेज भागा। काफी देर बाद वो एक जगह जाकर रुका और सांस लेने लगा। तभी सामने देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। एक बब्बर शेर ठीक उसके सामने खड़ा बड़े गौर से उसको देख रहा था।
मेरी बात सुनो, मुझ पे हमला मत करना।
मुझे मुझे माफ कर दो, मुझे मत मारना। मैंने आपको पहचान लिया है रंपू जी।
रंपू तो वही जानवर है जिसके बारे में हर जंगल में चर्चा है। एक ऐसा जानवर जो अकेले ही कई शेरों तक को मार दिया करता था। लेकिन ये मुझे रंपू क्यों समझ रहा है?
सोचकर उसने खुद पर अच्छे से ध्यान दिया।
ओह, मैं पूरा हरे रंग से रंग चुका हूँ, इसलिए ये मुझे रंपू समझ रहा है।
<laughs> अब आएगा मजा। ठीक है ठीक है, मैं तुमको मारूंगा नहीं, लेकिन तुम आज से मेरे सेवक बनकर रहोगे।
जैसा आप कहें।
ठीक है, मुझे अपनी पीठ पर बैठा लो और शेर खान के जंगल ले चलो।
ये सुनकर बब्बर शेर ने कालू को अपनी पीठ पर बैठा लिया और उसको वापस शेर खान के जंगल की तरफ लेकर चल दिया। जैसे ही उसने जंगल में एंट्री की, सब जानवर उसको देखकर हैरान रह गए। हरे रंग के जानवर को बब्बर शेर की सवारी करते देख वो सभी उसको रंपू समझने लगे। जंगल में ये बात फैल गई कि रंपू जानवर जंगल में आ चुका है। शेर खान भी उसको देखकर हैरान रह गया।
शेर खान, अब मैं आ चुका हूँ, भलाई इसी में होगी, अब तुम जंगल को मेरे ऊपर छोड़ दो।
तुम इस जंगल को छोड़कर चले जाओ। शेर खान, तुम देख ही सकते हो कि बब्बर शेर भी उससे डरता है, इसको अपनी पीठ पर लिए घूमता है, तो भला तुम उससे कैसे जीत सकते हो?
सुनकर शेर खान सोचने लगा कि अभी उसके चुप रहने में ही भलाई है, इसलिए वो आगे कुछ नहीं बोला। अब पूरे जंगल पर कालू भालू का राज हो गया। उसने सभी जानवरों को अपनी सेवा में लगा लिया। वो शेर खान से अपने पसंद का शिकार करवाता और खुद मजे से उसको खाता। रोजाना अपने मनोरंजन के लिए हाथी और गैंडे की लड़ाई करवाता। पक्षियों को भी तरह तरह की परेशानियां देने लगा। इसी तरह काफी दिन गुजर गए। एक दिन छोटू हाथी का दोस्त रामू हाथी पास ही के जंगल से उससे मिलने आया।
जब से यह रंपू हमारे जंगल में आया है, हमारा जीना दुश्वार हो गया है। हर बात में उसकी मनमानी हमें बर्दाश्त करनी पड़ रही है।
ये तुम क्या कह रहे हो? रंपू जानवर तो पिछले कई महीनों से हमारे जंगल में रह रहा है। आज सुबह ही उसको फॉरेस्ट ऑफिसर पकड़कर शहर ले गए हैं। उसी की खुशी में हमारे जंगल में एक पार्टी होने वाली है, जिसके लिए मैं तुमको इनवाइट करने आया था।
अगर वो पकड़ा जा चुका है तो हमारे जंगल में कौन है?
वो जरूर कोई बहरूपिया है।
छोटू ने उसी टाइम शेर खान, टीनू चिड़िया, रेंचो गैंडे और कई जानवरों को मिलने बुलाया और उनको सब कुछ बता दिया।
अगर वो कोई और है तो हम उसको पहचान क्यों नहीं पा रहे? मैंने एक बात नोटिस की है, उसका रंग दिन ब दिन हल्का होता जा रहा है। जरूर वो हरा रंग उसने अपने शरीर पर लगा रखा है, जिससे हम उसको पहचान नहीं पा रहे। हम्म, लेकिन वो बब्बर शेर भला उसको अपनी पीठ पर लिए क्यों घूमता है? मतलब वो भी उसकी सच्चाई नहीं जानता। लेकिन अब हम एक प्लान करेंगे, उससे उसकी असलियत सामने आ ही जाएगी।
कहकर छोटू ने सबको अपना आइडिया बताया, जिसको सुनकर सभी खुश हो गए।
रंपू महाराज, छोटू हाथी आपसे लड़ना चाहता है। उसने कहा कि वो आपको खत्म करके ही रहेगा, उसको गुलामी बर्दाश्त नहीं।
सुनकर कालू भालू डर गया, लेकिन अपने डर को छिपाते हुए बोला।
<laughs> वो छोटू हाथी मुझे क्या मारेगा, उसको तो मेरा नौकर ही मार देगा।
ठीक है, आप मेरे साथ चलिए।
रेंचो गेंडा कालू भालू को अपने साथ लिए तालाब के किनारे पहुंच गया। वहां प्लान के मुताबिक सभी जानवर जमा थे।
रंपू, अपनी सवारी से उतरो और मेरा सामना करो।
मैं तुझ जैसे छोटे जानवर से नहीं लड़ूंगा, तुम्हारे लिए तो मेरा नौकर ही काफी है।
सुनकर बब्बर शेर उस पर हमला बोलने ही वाला था, लेकिन उससे पहले ही छोटू हाथी ने तालाब में अपनी सूंड डालकर उसमें पानी भरा और फिर बब्बर शेर के ऊपर बैठे हुए कालू भालू पर पानी की धार मार दी। तभी उसके ऊपर चढ़ा सारा रंग उतर गया और वो अपने असली रूप में आ गया।
कालू भालू तुम? क्या मैं इतने दिनों से एक कालू भालू को पीठ पर लिए घूम रहा था?
कहकर उसने एक झटका मारा और कालू भालू को जमीन पर गिरा दिया।
मुझे मुझे माफ कर दो, मैं तो बस मजाक कर रहा था।
तुम कभी नहीं सुधर सकते कालू। ऐ, ये सबसे ज्यादा मेरा गुनहगार है, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा।
सुनते ही कालू भालू वहां से भागने लगा और बब्बर शेर उसके पीछे लग गया।
आह, बचाओ यार, माफ कर दो। आह, कोई मुझे बचाओ।
उसको भागता हुआ देखकर सभी जानवर जोर जोर से हंसने लगे।
छोटू हाथी, तुम्हारी जितनी तारीफ की जाए कम है। आज तुमने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके हम सबको आजाद कर दिया, वरना पता नहीं कब तक हम उसकी गुलामी करते रहते। शेर खान, ये तो मेरा फर्ज था।
फिर सभी जानवर खुश हुए और उस दिन सभी ने मिलकर जंगल में एक मजेदार पार्टी की।